Hello friends, welcome to our YouTube channel learn with NH. आज के शानदार वीडियो के अंदर हम दोस्तों पशु परिचर का आपका जो एग्जाम होने वाला है उसके रिगार्डिंग part B से आपके जो भी ऑब्जेक्टिव सवाल बन सकते हैं वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पशु परिचर का आपका एग्जाम 1 दिसंबर से लेकर 3 दिसंबर को होने वाला है। तो जो भी विद्यार्थी पशु परिचर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जिनकी तैयारी कंप्लीट हो चुकी है, वो इन वीडियोस को जरूर देखिए। यहाँ से आपको एग्जाम में सवाल देखने को मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के शुरू करते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, भेड़ की सबसे अच्छी पेल्ट नस्ल है। तो भेड़ की सबसे अच्छी पेल्ट नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? डोरसेट, सफ़ीक, कराकुल, साउथ डाउन यहाँ पर दिया गया है, तो कराकुल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। भेड़ की सबसे अच्छी पेल्ट नस्ल आपकी कराकुल हो जाएगी। सबसे अच्छा मटन कौन सी नस्ल का होता है? तो ये सफ़ीक नस्ल का होता है। और चूहा जैसा मुंह कौन सी नस्ल का होता है? तो साउथ डाउन जो आपकी नस्ल है दोस्तों, इसका मुंह चूहा जैसा होता है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, पश्मीना बाल प्राप्त है। तो पश्मीना बाल किससे प्राप्त किया जाता है? चेंगू नस्ल से, चेंगथांगी नस्ल से, या फिर दोनों से, या फिर ब्लैक बंगाल नस्ल से। तो ये चेंगू और चेंगथांगी नस्ल से प्राप्त किया जाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। पश्मीना बाल चेंगू नस्ल और चेंगथांगी नस्ल से प्राप्त किया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों, ब्लैक बंगाल नस्ल से भारत की सबसे अच्छी च्यवन मांस प्राप्त होती है। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत की सबसे अच्छी च्यवन मांस किससे प्राप्त होती है, तो ये ब्लैक बंगाल नस्ल से प्राप्त होती है, ये आपको ध्यान रखना है। तथा भारतीय नस्लों में सबसे ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाली नस्ल कौन सी है? तो ये भी आपकी ब्लैक बंगाल नस्ल है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, भेड़ की कौन सी नस्ल को किसान भेड़ के रूप में जाना जाता है? तो भेड़ की कौन सी नस्ल है जिसे किसान भेड़ के रूप में जाना जाता है? तो ये आपकी कौन सी हो जाएगी? नाली हो जाएगी दोस्तों। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, किसान भेड़ के रूप में नाली को जाना जाता है। और अगर आपसे पूछा जाए लोही नस्ल भेड़ की सबसे बड़ी नस्ल है, तो सबसे बड़ी नस्ल अगर आपसे पूछी जाए तो वो कौन सी हो जाएगी भेड़ की? तो लोही हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। पूगल नस्ल कारपेट ऊन के लिए, पूगल नस्ल में आंखों के दोनों तरफ छोटे हल्के भूरे रंग की पट्टियां पाई जाती है। तो ये थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन यहाँ पर दिया गया है, वो भी आप पढ़ सकते हैं। पूगल नस्ल कारपेट ऊन के लिए प्रसिद्ध है। पूगल नस्ल में आंखों के दोनों तरफ छोटे हल्के भूरे रंग की पट्टियाँ पाई जाती है। तो अगर आपसे पूछा जाए भेड़ की सबसे बड़ी नस्ल कौन सी है, तो वो आपकी लोही हो जाएगी। और किसान भेड़ के रूप में किसे जाना जाता है? नाली को जाना जाता है। आगे देखिए, देसी गाय की नस्लों में सबसे लंबा दूध काल होता है। तो देसी गाय की नस्लों में सबसे लंबा दूध काल किसका होता है, ये यहाँ पर पूछा गया है। तो ये गिर का होता है दोस्तों। ऑप्शन ए यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। गिर गाय का दूध काल कितना होता है? तो ये 325 दिन होता है। गिर गाय का दूध काल कितना हो जाएगा? 325 दिन हो जाएगा। और भारतीय गायों का औसत दूध काल कितना होता है? 300 दिन होता है। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर गिर हो जाएगा दोस्तों। सबसे लंबा दूध काल गाय में देखा जाए तो गिर का होता है। आगे देखिए, विश्व की सबसे महीन ऊन प्राप्त होती है। तो विश्व की सबसे महीन ऊन कहाँ से प्राप्त होती है? मेरिनो नस्ल से, रेम्बुले नस्ल से, दोनों से या फिर लिंकन नस्ल से। तो दोस्तों ये दोनों से प्राप्त होती है, मेरिनो और रेम्बुले दोनों से आपकी महीन ऊन प्राप्त होती है, ये आपको ध्यान रखना है। महीन ऊन जो है ये आपकी मेरिनो और रेम्बुले नस्ल से प्राप्त होती है। मेरिनो नस्ल से विश्व का 80 प्रतिशत ऊन उत्पादन प्राप्त होता है। भेड़ की नस्ल सबसे भारी एवं सबसे लंबी नस्ल लिंकन है। तो दोस्तों ये बात आपको ध्यान रखनी है, भेड़ की सबसे भारी और सबसे लंबी नस्ल कौन सी हो जाएगी? आपकी लिंकन नस्ल हो जाएगी। ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। और मेरिनो नस्ल से विश्व का 80 प्रतिशत ऊन उत्पादन किया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। विश्व की सबसे महीन ऊन मेरिनो और रेम्बुले नस्ल से प्राप्त की जाती है। आगे देखिए, शहरी बकरी के नाम से प्रसिद्ध प्रमुख नस्ल है। तो शहरी बकरी के नाम से प्रसिद्ध प्रमुख नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? ये आपकी बारबरी हो जाएगी। तो ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। बारबरी जो है ये बकरी की नस्ल है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और इसे शहरी बकरी के नाम से जाना जाता है। बारबरी बकरी को बैक यार्ड गोट या मिनी डिपर कहा जाता है। तो बैक यार्ड गोट या मिनी डिपर किसे कहा जाता है? ये बारबरी नस्ल को कहा जाता है। भारतीय बकरियों में सर्वाधिक वसा प्रतिशत 5.5 प्रतिशत बारबरी नस्ल के दूध में पाई जाती है। तो अगर आपसे पूछा जाए बकरियों में सर्वाधिक वसा किसके दूध में पाई जाती है, तो ये बारबरी नस्ल की बकरियों के दूध में पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, भारत राजस्थान की मेरिनो के नाम से प्रसिद्ध नस्ल है। तो भारत राजस्थान की मेरिनो के नाम से प्रसिद्ध नस्ल कौन सी हो जाएगी? ये आपकी चोकला हो जाएगी। ऑप्शन है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। चोकला नस्ल राजस्थान में शेखावाटी क्षेत्र में पाई जाती है, जिसकी ऊन सबसे महीन होती है। और सोनाड़ी नस्ल आपकी कहाँ पर पाई जाती है? ये आपकी उदयपुर साइड में पाई जाती है, दक्षिण साइड में पाई जाती है। आगे देखिए, हिसार डेल नस्ल का संकरण ऑस्ट्रेलियाई मेरिनो एवं बीकानेरी नस्ल से किया गया है। तो ये बात भी आप ध्यान रख सकते हैं। हिसार डेल नस्ल जो है इसका संकरण ऑस्ट्रेलियाई मेरिनो और बीकानेरी नस्ल से किया गया है। बकरी की दी प्रयोजनी नस्ल है, तो बकरी की दी प्रयोजनी नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? ये आपकी सिरोही हो जाएगी। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बकरी की दुधारू नस्ल जमुनापरी है, बारबरी है, बीटल है, जखराना है, सूरती है। और बकरी की दी प्रयोजनी नस्ल आपकी सिरोही हो जाएगी। आगे देखिए, भारत में भेड़ की सबसे लंबी नस्ल है। तो भारत में भेड़ की सबसे लंबी नस्ल कौन सी हो जाएगी? ये आपकी नेल्लोर हो जाएगी। ऑप्शन है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। मांडिया तथा डेक्कन सर्वश्रेष्ठ मटन के लिए प्रसिद्ध है। तो आपकी मांडिया और डेक्कन जो है दोस्तों ये सर्वश्रेष्ठ मटन के लिए प्रसिद्ध है। शाहबादी नस्ल भारत में सर्वश्रेष्ठ ऊन उत्पादक नस्ल है। तो शाहबादी अगर आपसे पूछा जाए, शाहबादी जो है ये भारत के अंदर सर्वश्रेष्ठ ऊन उत्पादक नस्ल है, ये आपको ध्यान रखना है। और भेड़ की सबसे लंबी नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? नेल्लोर हो जाएगी। आगे देखिए, भैंस की सबसे छोटी नस्ल है, तो भैंस की सबसे छोटी नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? तो ये आपकी जेरांगी हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? जेरांगी हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। भैंस की सबसे उग्र बदमाश नस्ल कौन सी है? तो ये आपकी टोडा हो जाएगी। टोडा जो है दोस्तों ये सबसे उग्र बदमाश नस्ल है, ये आपको ध्यान रखना है। और नागपुरी नस्ल के सींग तलवारनुमा होते हैं, तो ये भी आपसे पूछा जा सकता है कौन सी नस्ल है जिसके सींग आपके तलवारनुमा होते हैं, तो ये आपकी नागपुरी नस्ल हो जाएगी, ये आपको ध्यान रखना है। नागपुरी जो है ये भी आपकी भैंस की नस्ल है, ठीक है, नागपुरी आपकी भैंस की नस्ल है, जेरांगी भैंस की नस्ल है, टोडा जो है ये भी आपकी भैंस की नस्ल है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, जाफराबादी नस्ल का उत्पत्ति स्थल है, तो जाफराबादी नस्ल का उत्पत्ति स्थल क्या हो जाएगा? तो ये आपका गिर जंगल हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। और अगर आपसे पूछा जाए मुर्रा नस्ल का उत्पत्ति स्थल क्या है, तो ये नारनौल हरियाणा हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। और अगर आपसे पूछा जाए नीली रावी नस्ल का उत्पत्ति स्थल क्या है, तो ये फिरोजपुर पंजाब हो जाएगा। और टोडा नस्ल का उत्पत्ति स्थान नीलगिरी पहाड़ी तमिलनाडु है, तो ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है टोडा नस्ल का उत्पत्ति स्थान क्या है, नीलगिरी पहाड़ी तमिलनाडु है। और रावी नस्ल का उत्पत्ति स्थान फिरोजपुर पंजाब हो जाएगा। और मुर्रा नस्ल का उत्पत्ति स्थल नारनौल हरियाणा हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, बकरियों का शहर कहलाता है, तो बकरियों का शहर किसे कहा जाता है दोस्तों? तो ये स्विट्जरलैंड को कहा जाता है, ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। बकरी की खाद से प्राप्त महीन चमड़ा मोरक्को कहलाता है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है, बकरी की खाद से प्राप्त महीन चमड़ा मोरक्को कहलाता है। बकरी की अंगोरी नस्ल से सफ़ेद ऊन जैसे बाल मोहेयर कहलाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, विश्व में गाय की कौन सी नस्ल में सर्वाधिक लैक्टोस पाया जाता है? तो सर्वाधिक लैक्टोस किसमें पाया जाता है? जर्सी, होलिस्टीन, ब्राउन स्विस या आपर सापर। तो दोस्तों ये ब्राउन स्विस में पाया जाता है, ऑप्शन सी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। तो सर्वाधिक लैक्टोस आपका ब्राउन स्विस में पाया जाता है। ब्राउन स्विस नस्ल के दूध में पाँच प्रतिशत लैक्टोस पाया जाता है। सबसे कम वसा प्रतिशत होलिस्टीन फ्रिजियन नस्ल में 3.5 प्रतिशत पाया जाता है। तो सबसे कम वसा जो है ये होलिस्टीन फ्रिजियन में पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। होलिस्टीन फ्रिजियन के दूध में सबसे कम वसा पाई जाती है। आगे देखिए, और ये किसकी प्रजातियां हैं दोस्तों? ये सभी की सभी आपकी गाय की प्रजातियां हैं। आगे देखिए, विश्व में सर्वप्रथम पाला गया पालतू जुगाली पशु था, तो विश्व में सर्वप्रथम पाला गया पालतू जुगाली पशु आपका कौन सा हो जाएगा? भेड़ हो जाएगा, ऑप्शन है यहाँ पर करेक्ट है। भेड़ को गरीब आदमी का चलित बैंक तथा परजीवियों का संग्रहालय कहा जाता है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। भेड़ को गरीब आदमी का चलित बैंक कहा जाता है और परजीवियों का संग्रहालय कहा जाता है तथा भेड़ के बालों से प्राप्त प्राकृतिक रेशा केरोटिन कहलाता है, जो सल्फर युक्त अमीनो अम्ल सिस्टाइन से निर्मित है। तो ये आपको ध्यान रखना है, भेड़ के बालों से प्राप्त प्राकृतिक रेशा जो है उसे केरोटिन कहा जाता है। आगे देखिए, मेरिनो नस्ल का उत्पत्ति स्थान है, तो मेरिनो नस्ल का उत्पत्ति स्थान आपका क्या हो जाएगा? ये आपका स्पेन हो जाएगा। मेरिनो नस्ल का उत्पत्ति स्थान स्पेन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। रेम्बुले नस्ल का उत्पत्ति स्थान फ्रांस है, तो रेम्बुले का पूछा जाए तो फ्रांस हो जाएगा।
और लिंकन, लिस्टर, सफीक, डोरसेट का उत्पत्ति स्थान इंग्लैंड हो जाएगा तथा लिंकन कराकुल नस्ल का उत्पत्ति स्थान बुखारा प्रांत उज्बेकिस्तान हो जाएगा। आगे देखिए, यहाँ पर असत्य कथन चूज करना है। निम्न में से असत्य कथन बताइए। अमृत महल भारत की सर्वश्रेष्ठ भारवाहक नस्ल, खिलाड़ी महाराष्ट्र की सर्वश्रेष्ठ भारवाहक नस्ल, नागौरी राजस्थान की सर्वश्रेष्ठ भारवाहक नस्ल, वेचूर तमिलनाडु का गर्व नस्ल। तो दोस्तों यहाँ पर अमृत महल, खिलाड़ी, नागौरी यहाँ पर सही दिया गया है। अमृत महल भारत की सर्वश्रेष्ठ भारवाहक नस्ल है, खिलाड़ी महाराष्ट्र की सर्वश्रेष्ठ भारवाहक नस्ल है और नागौरी राजस्थान की सर्वश्रेष्ठ भारवाहक नस्ल है। बट वेचूर जो है दोस्तों ये कोठातम केरल नस्ल विश्व की सबसे छोटी गाय की नस्ल है, ये आपको ध्यान रखना है। तो वेचूर का संबंध किससे हो जाएगा? केटातम केरल से हो जाएगा। और केंगायम तमिलनाडु नस्ल को तमिलनाडु का गर्व कहा जाता है। तो तमिलनाडु का गर्व किसे कहा जाता है? तो ये आपकी केंगायम को कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। किसको कहा जाता है? केंगायम को कहा जाता है। आगे देखिए, गाय की नस्ल जो सबसे अधिक बुद्धिमान है, तो गाय की नस्ल जो कि सबसे अधिक बुद्धिमान है कौन सी हो जाएगी? आपकी सिंधी हो जाएगी। ऑप्शन है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, ये पूछा जा सकता है। अमृत महल नस्ल भारत की प्रमुख भारवाहक नस्ल है और नागौरी राजस्थान की प्रमुख भारवाहक नस्ल है, यह भी मैंने आपको बता दिया। आगे देखिए, निम्न में से इंग्लिश वर्ग की मुर्गी नस्ल नहीं है। तो इंग्लिश वर्ग की मुर्गी की नस्ल कौन सी यहाँ पर नहीं है, ये आपको बताना है। कार्निस, ओरिपिंगटन, ससेक्स या फिर यहाँ पर लेंगसेन। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। इंग्लिश वर्ग की लेक्सेन जो है ये मुर्गी की नस्ल नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। एशियाई वर्ग की नस्ल ब्रह्म, कोचीन, लेक्सेन आदि है। भूमध्य सागरीय वर्ग की नस्ल मिनोरक्का, लेगहॉर्न, एनकोना आदि है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, बकरी में यौवनावस्था की उम्र है, तो बकरी के अंदर यौवनावस्था की उम्र क्या हो जाएगी, ये आपसे पूछा गया है। तो ये आठ से दस माह हो जाएगी। कितनी हो जाएगी? आठ से दस माह जो है दोस्तों ये बकरी में यौवनावस्था की उम्र हो जाएगी। और कुत्ता और भेड़ के अंदर जो यौवनावस्था की उम्र होती है वो भी आठ से दस माह होती है। और संकर गाय में यौवनावस्था की उम्र कितनी होती है? तो ये अट्ठारह माह होती है। तो गाय के अंदर पूछा जाए संकर गाय के अंदर तो ये अट्ठारह माह होती है। आगे देखिए, निम्न में से उत्तरी हिमालय क्षेत्र की नस्ल नहीं है। तो उत्तरी हिमालय क्षेत्र की नस्ल यहाँ पर कौन सी नहीं है? गद्दी, चेगू, चेंगथांगी, गंजम। तो ये गंजम नहीं है, ऑप्शन डी यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। पूर्वी भारत की जो नस्लें हैं वो आपकी ब्लैक बंगाल, गंजम है तथा दक्षिण भारत की नस्लें संगमनेरी, उस्मानाबादी और मालाबारी है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल देखिए, भारत की सबसे भारी सबसे बड़ी बकरी की नस्ल है। तो भारत के अंदर सबसे भारी और सबसे बड़ी बकरी की नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? ये जमुनापुरी हो जाएगी। ऑप्शन है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे देखिए, जमुनापुरी नस्ल को मिनी बफेलो कहा जाता है, रोमन नाम से इसे जाना जाता है। और इसकी मुख्य विशेषता क्या है? कान जो होते हैं इसके वो घड़ी के पेंडुलम की तरह लटके हुए होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। कान इसके घड़ी के पेंडुलम की तरह लटके हुए होते हैं, जमुनापरी। आगे देखिए, विश्व की सबसे भारी भैंस की नस्ल है, तो विश्व की सबसे भारी भैंस की नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? जाफराबादी हो जाएगी। मुर्रा भैंस विश्व में सर्वाधिक दूध उत्पादन सुंदर नस्ल है, ये भी आपको ध्यान रखना है। मुर्रा जो है वो सर्वाधिक दूध का उत्पादन करती है और सुंदर नस्ल है। और अगर आपसे पूछा जाए सबसे भारी भैंस की नस्ल कौन सी है, तो वो जाफराबादी है। बकरी की नस्ल जिसको दूध की रानी की संज्ञा दी गई है, तो दूध की रानी की संज्ञा किसको दी गई है बकरी के अंदर? तो ये आपकी सानेन को दी गई है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। बकरी की अंगोरा नस्ल को भेड़ जैसी बकरी कहा जाता है, तो अगर आपसे पूछा जाए बकरी की ऐसी कौन सी नस्ल है जिसे भेड़ जैसी बकरी कहा जाता है, तो ये कौन सी हो जाएगी? अंगोरा हो जाएगी। और एंग्लो नूबियन नस्ल को बकरियों की जर्सी कहा जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला सवाल देखिए, विश्व में सबसे लंबा दूध काल गाय की कौन सी नस्ल में पाया जाता है? तो विश्व में सबसे लंबा दूध काल गाय की कौन सी नस्ल में पाया जाता है? तो ये आपकी जर्सी में पाया जाता है। ऑप्शन है यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। जर्सी नस्ल में सर्वाधिक वसा प्रतिशत 5.5 प्रतिशत। विश्व की सबसे सुंदर गाय कौन सी हो जाएगी? आयर सायर हो जाएगी। विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल होलिस्टीन फ्रीजियन नस्ल है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, भारत की सबसे भारी गाय की नस्ल है, तो भारत के अंदर सबसे भारी गाय की नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? ये कांकरेज हो जाएगी। तो अगर आपसे पूछा जाए भारत के अंदर सबसे भारी गाय की नस्ल कौन सी है, तो ये आपकी कांकरेज हो जाएगी। कांकरेज नस्ल की उत्पत्ति कहाँ से हुई है दोस्तों? तो ये कच्छ गुजरात से मानी जाती है। यह नस्ल सवाई चाल के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये सवाई चाल के लिए प्रसिद्ध है, ये आपको ध्यान रखना है। इस नस्ल के पशु की आंखें काजल लगी हुई प्रतीत होती है, तो इस नस्ल के जो पशु होते हैं उनकी आंखें काजल लगी हुई गाय की तरह प्रतीत होती है, ये आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, मांस के लिए सर्वश्रेष्ठ विदेशी बकरी की नस्ल है, तो मांस के लिए सर्वश्रेष्ठ विदेशी बकरी की नस्ल आपकी कौन सी हो जाएगी? बोयर हो जाएगी। टोगनबर्ग नस्ल विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है, तो टोगनबर्ग नस्ल जो है ये विश्व में सर्वाधिक दूध देने वाली नस्ल है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये किसकी हो जाएगी? बकरी की हो जाएगी। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम यहीं तक ही डिस्कस करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा, अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो कुछ और भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो भी हम आपके लिए लेके आएंगे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.